नमस्कार किसान भाइयो आज की वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए है अगर आपको PM किसान सम्मान निधी की तहथ पैसा मिलता है अगर आपको सालाना च्छाज़ार रूपाय के जो PM सम्माननीधी की रूप में पैसा दिया जाता है गेंदर सरकार के दुबार treatments होने वाले क तो इसके लिए आपको क्या करना रहेगा, इसके लिए क्या क्या प्रोसेस करना रहेगा, क्या इसके लिए कोई आवेदन करना रहेगा, तो हाँ बिल्कुल इसके लिए आवेदन करना रहेगा, अगर आप इस आवेदन को नहीं कर पाते हैं, तो आपको जो 12.000 रुपए मिलने पेस होने वाली है उसमें यह गोशना होने वाली है कि जो भी PM किसान सम्मान नी थी जो 6,000 रुपे मिलती है वो अब 12,000 रुपे मिलने वाली मतलब प्रत्य एक महिना 2000 रुपे मिलने वाली है सभी किसान भाईयों को तो अगर आप इसके लिए लाब ले रहे हैं तो अगर आपको इसके लिए आविदन करना है तो आपको मैं बताऊंगा कि इसके लिए आपको कहां से आविदन करना रहेगा तो इसके लिए क्या हो रहा है भी जो बजट पेस हो रहा है उसमें ये गोशना किया गया है मतलब ये बाते निगल करके सामने आ रहे हैं कि जो 6,000 रुपए है उसको बढ़ा करके 12,000 रुपए किया जाएगा इसका करके तो अगर आप इस यूजना का लाब लेना चाहते हो 12,000 रुपए का लाब लेना चाहते हो वहाँ पर जब भी इसके लिए जो रेट बढ़ाया जाएगा 12,000 रुपए तो उसमें एक अपडेशन वाला आपसन आएगा उसमें आपको अपने जो डीटेल है वो सब्मीट करना रहेगा जैसे कि अधार का डीटेल और बीवन का डीटेल यह सब चीटेल को आपको अपडेट करना रहेगा उसके बाद से आपको 12,000 रुपए की जो पैसा है वो मिलना चालू हो जाएगा तो अगामी भविश्य में जो प्रोसेस होने वाली है उसको अगर आप देखना चाहते हो क्योंकि हमारे चैनल पर उसका वीडियो तो बने गई तो इसलिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और हमारे इस चैनल को सेर भी कर सकते हो और हमारे इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हो धन्यमाद